नमस्कार, quick India चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि inshot app में किसी भी Photo Me frame kaise lagate हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो inshot app में किसी भी Photo Me frame लगाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि inshot app को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक फ़ोटो का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जिस भी Photo Me frame लगाना है आपको उस फोटो को यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे में बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा, तो आपको क्या करना है कि इसको आ, लेफ्ट की ओर इसको आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक फ्रेम का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको फ्रेम पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारा फ्रेम दिया गया है, तो यहाँ से आपको जिस भी फ्रेम को यहाँ पर लगाना है उस फ्रेम को आपको इस तरह से यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। आपको उस फोटो को यहाँ से आप फ्रेम को आपको चूज कर लेना है। यहाँ पर आपको अपने फोटो के हिसाब से उसको एडजस्ट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चलिए यहाँ से हम किसी भी एक यहाँ पर फ्रेम को यहाँ पर हम सेट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वही फ्रेम लग गया है और आपको फोटो को बीच में लाने के लिए यहाँ पर सेट करने के लिए आपको फ़ोटो के यहाँ से आपको उंगली से आपको इस तरह से आपको एडजस्ट करना होगा। देख सकते हैं कि यहाँ पर आप फोटो को जिस तरह से नचाएंगे तो फोटो आपका नचेगा। उसके बाद यहाँ पर फ्रेम लगाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ्रेम लग गया है। अब अगर आप इसका फ्रेम का साइज देख सकते हैं कि फ़ोटो को जूम करना चाहते हैं तो फ़ोटो को आप जूम भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो फ़ोटो है वो जूम हो गया है और यहाँ पर फाइनली जो देख सकते हैं कि फ़ोटो मेरा यहाँ से जूम हो रहा है। तो इस तरह से आपको यहाँ से एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर टिक मार्क पे क्लिक कर देना है। अब फोटो को सेव करने के लिए आपको सेव पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद यह जो फोटो है आपके गैलरी में फ्रेम के साथ सेव हो जाएगा। तो इस तरह से आप inshot app में किसी भी Photo Me frame लगा सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।